पकोड़ा और भजिया तो आपने बहुत खाया होगा और कई प्रकार के खाए होंगे, लेकिन जो पकोड़ा भजिया आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, सूरत के अलावा ये कहीं नहीं मिलता है और शायद ही आपने ये ट्राई किया होगा। जी हाँ, आज हम आपको दिखाएंगे Kubhaniya Bhajiya, जिसे बनाने के लिए हरा वाला जो धनिया है वो ले लिया गया है, सिर्फ धनिया है जिसको कटिंग करने के बाद आप देख सकते हैं उसमें इन्होंने गार्लिक और साथ में जिंजर अदरक डाल दिया है और उसके बाद ये ग्रीन चिली डाल दिया गया है और इसी से ये Kubhaniya Bhajiya जो है बनाया जाता है। उसके बाद आप देख सकते हैं इसमें बेसन ऐड कर लिया गया है और साथ में पानी, और इसको मिक्स करके बढ़िया से तैयार किया जाएगा। जी हाँ, आप जो पकोड़ा और भजिया खाते हैं वो साइज़ में थोड़े मोड़े बड़े छोटे रहते हैं, लेकिन ये एकदम से छोटा-छोटा होता है और ये सूरत में ही ज़्यादा मिलता है और यहीं के लोग इसे सबसे ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। चलिए video में बने रहिए, क्योंकि आज सिर्फ बात Kubhaniya Bhajiya की ही नहीं होगी। सूरत में मिलने वाले पट्टी मरचा भजिया, भरेला भजिया, आलू वड़ा और इनके वहाँ कई वैरायटी में जो पकोड़े मिलते हैं वो भी आज हम आपको इसी video में बताने वाले हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं भैया ने यहाँ ऑयल के अंदर इसे ऐड करना स्टार्ट कर दिया है और जो ये भजिया है एकदम से क्रिस्पी क्रंची हो जाएगा, उसके बाद इसे निकाल लिया जाएगा। वैसे कमेंट में आप हमें ज़रूर बताइएगा कि ऐसा धनिया वाला पकोड़ा आपने कभी ट्राई किया है या आप किए हैं तो आपको कैसा लगता है। तो देखिए यहाँ पर जो Kubhaniya Bhajiya है वो तैयार हो गया है और यहाँ पर जो मरचा आता है तीखा बिल्कुल नहीं होता है, उस मर्चे को कटिंग कर लिया गया है पट्टी की तरह और उसके बाद बेसन डाल करके इसे भी तैयार किया जा रहा है, इसीलिए इसका नाम है पट्टी मरचा भजिया, जो यहाँ के लोगों को Kubhaniya Bhajiya के साथ खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। वैसे मर्चे का पकोड़ा आप खाना पसंद करते हैं कि नहीं ये भी ज़रूर बताइएगा। और यही नहीं, इसके अलावा भी इनके वहाँ भरेला मर्चे का पकोड़ा बनता है, जो बड़ी साइज़ का मर्चा आता है, जो तीखा नहीं होता है, लेकिन उसके अंदर बहुत सारे प्रकार के मसाले मिला करके उसका स्टफिंग बेस तैयार किया जाता है और उसमें भरने के बाद वो भी यहाँ पर तैयार करके बेचा जाता है। वैसे आप देख सकते हैं इसे ऑयल में ऐड कर लिया गया है, एकदम क्रिस्पी क्रंची इसे तैयार कर लिया गया है। ये सभी पकोड़े और भजिया को हाफ फ्राई करके यहाँ पर रखते हैं। जैसे ऑर्डर आता है उसके बाद आपको गर्मा गर्म सर्व किया जाता है दोबारा से फ्राई करके। यहाँ पर बेसन फिर से फेंटा गया है, जिसमें भरेला मरचा जो भजिया मैं बता रहा था आपको वो दोबारा से यहाँ पर देख सकते हैं तैयार किया जा रहा है, फ्राई किया जा रहा है। वैसे ये पकोड़ा आप ट्राई करना चाहेंगे कि नहीं ज़रूर बताइएगा। हमने इसे ट्राई किया था भाई, इसका टेस्ट और भी लाजवाब था, क्योंकि इसमें जितने प्रकार के मसाले वगैरह डाले गए हैं हर बाइट में आपको अलग-अलग टेस्ट मिलने वाला है। तो अगर आप कभी सूरत आए तो ये वाला भरेला मरचा भजिया ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
बहुत ही लाजवाब टेस्ट है इसका। तो आप देख सकते हैं ये भी यहाँ पर फ्राई कर लिया गया है, हाफ फ्राई, और इसको भी तैयार करने के बाद यहाँ पर रख दिया जाएगा। और इनके वहाँ आपको मिल जाएगा आलू के पकोड़े। जी हाँ, जो वड़ा पाव में आप खाते हैं उसी टाइप का ये आलू का भी पकोड़ा बनाते हैं, जो बिल्कुल डिफरेंट है, जो हम घरों में बनाते हैं उससे बिल्कुल अलग है। तो यहाँ पर बेसन फिर से ले लिया गया है। और हाँ, एक चीज़ बता दूं, इनके वहाँ जो बेसन है भाई प्योर बेसन ही आपको मिलने वाला है, मिक्स वगैरह कुछ भी नहीं इसमें रहता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो आलू के यहाँ पर पकोड़े बनाने उसके लिए इन्होंने पहले से ही तैयार करके रखा हुआ है आलू का पैटिस जैसा, और उसे भी बेसन के अंदर बढ़िया से फ्राई किया जा रहा है। वैसे आप ये आलू के वड़े ज़रूर खाते होंगे वड़ा पाव में, अलग से कभी आपने ये वड़ा ट्राई किया या नहीं किया हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैंने तो इनके वहाँ ये सारे प्रकार के पकोड़े ट्राई किए थे और मज़ा आ गया था मुझे खाने में। चलिए बारी है लोकेशन की, तो ये आया हुआ है अड़ाजन में निसाल सर्कल के पास। यहाँ से जैसे आप गैलेक्सी सर्कल के तरफ सीधा जाते हैं तो गैलेक्सी सर्कल से पहले एक सर्कल पड़ता है जहां से आप राइट टर्न लेते हैं। राइट टर्न के साथ ही ये आपको ले जाएगा गुरु राजेंद्र सर्कल, लेकिन उसी से जस्ट पहले इनकी शॉप पड़ने वाली है। इनके शॉप का नाम है ओम साई Kubhaniya Bhajiya, और इनका जो टाइमिंग है वो है सुबह ग्यारह बजे से लेके रात के साढ़े ग्यारह बजे तक। तो आइएगा, ट्राई कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर दोस्तों को भेजिएगा और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। ये वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। वैसे मैं मिलता हूँ वीडियो के अगले सफ़र में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.